चीफ जस्टिस की बिमार मा के साथ एक व्यक्ति पर धाई करोड रुपे की धोखा धड़ी करने के आरोप लगे हैं बताया जा रहा है कि चीफ जस्टिस ऐसे बोबडे की मा की पारिवारिक संपती की देख भाल करने वाले एक व्यक्ति को धाई करोड रुपे की धोखा धड़ी के आरोप में गिरफतार किया गया है पुलिस अधिकारी ने बताया कि आरोपी तापस घोश को आठ दिसंबर की राद गिरफतार कर लिया गया था नागपुर पुलिस का एक विशेश जांचदल विनीता साहू के नित्रतों में मामले की चानवीन कर रहा है अधिकारी ने कहा कि आकाशवानी चौक के पास बोबड़े परिवार के आवास से सटी हुई उनकी संपत्ती है जिसका नाम सीडन लॉंज है उन्होंने कहा कि शादियों जैसे कई आयो जनों पर इसे किराय पर दिया जाता है जस्टिस बॉबडे की मा मुक्ता इस संपती की मालिक है और घोश को इसकी देख भाल करने के लिए नियुक्त किया गया था घोश पिछले 10 साल से संपती का मेनेज्मेंट संभाल रहा था और वित्तिय लेन देन देख रहा था मुक्ता बोबडे की उम्र और गिर्ते स्वास्ते का फाइदा उठा कर घोश ने कथित तोर पर लोन की फरजी रसीदे बनाई और धाई करोड रुपे का घपला कर दिया लोकडाउन के दोरान बुकिंग रद होने के बाद भी लोगों के पैसे नया लोटाने के बाद पूरा मामला सामने आया अगस्त में मुक्ता ने धोखा धड़ी की शिकायत दर्च कराई जिसके बाद जांच टीम बनाई गई बताते चले की चीफ जस्टिस की बिमार मा के साथ धाई करोड की धोखा धड़ी हुई है आरोपी मेरेज होल की देख रेक करता था बताते रेक करते बाद़ेगा से थाख प्राद कीज़ी की चीपवाच बिंग्सट ने गगस्तित अग्में दर्किरस्टीप, जुशबर्स आएगद, लुशबर्स, लुशबर्स, ऊदूआ साथ जुशबर्स, इस दिरिख पाड़ा में दोड़ी हुआते था, जुशबर् झाल झाल ऐसी ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंने वाल राजगराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइब